नमस्कार मैं उशा और आप देख रहे हैं जेजेन न्यूज उत्तरकाशी में सिल्क्यारा टनल से इस वक्त की एक बड़ी खबर सामने आ रही है बता दें 41 जिंदगियां बचाने के लिए 42 मीटर तक एक पाइप डाला गया है जहां ड्रिलिंग का काम सरसत फीजदी पूरा हो चुका है वही सुरंग के अंदर फसे मजदूरों को अपपका हुआ खाना मिलने लगा है इसके साथ ही वीडियो कम्यूनिकेशन होने से फसे हुए लोगों का मनूबल बड़ा है बता दे 41 लोगों के सुरक्षत रेस्क्यू को सुनिश्चित करने के लिए कई सरकारी एजिंसियों को तैनाद किया गया है इस दोरान रेस्क्यू अभ्यान पर सलाह देने के लिए नैशनल और इंटरनाशनल टरनलिंग एक्सपर्ट साइट पर मौजूद है आपको बता दे NDRF, SDRF की ओर से वायर कनेक्टिविटी के साथ मौडिफाइंग कम्यूनिकेशन सिस्टम डिवलप किया है ताकि मजदूरों से सीधी बाचीत हो सके पिछले 6 गंटे में 45 मीटर तक टरनल में पाइप डाला जा चुका है महस 12 मीटर और बचा है अनुमान है कि बस कुछी समय में अच्छी खबर मिल सकती है मिली जानकारी के अनुसार रेस्क्यू टीम थोड़ी ही देर में मजदूरों तक पहुँच सकती है और सभी मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया जाएगा इस खबर में बस इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे जेजेन नियूस के साथ धन्यवाद